Hello guys, good morning. आज हमारी इंटर्नशिप का नौवां दिन है, इसलिए मैं आ चुका हूँ मेडिकल कॉलेज में। आज बहुत ही ज़्यादा ठंड है और धुंध भी बहुत है, लगता है आज कोई नहीं आने वाला स्टूडेंट्स, फिर भी मैं आया हूँ व्लॉग बनाने के लिए। तो देखते हैं, चलते हैं मेडिकल कॉलेज, क्या सीखने को मिलता है आज।
आज हम सीखेंगे iv injection लगाना। ये जो iv injection होता है वो 25 डिग्री के कोण पर लगाया जाता है। तो उसके लिए क्या क्या क्राइटेरिया अपन को फॉलो करना होते हैं उनके बारे में अपन आज बात करने वाले हैं। सबसे पहले अपन को सबसे पहले साइट का चुनाव करना है कि कौन से साइट पर अपन को iv injection लगाना है। उसके लिए हमें सबसे पहले वेन को ढूंढनी है। यहाँ पर अपन को वेन ढूंढनी है। उसके बाद वेन दिखने के बाद वहाँ पर अपन को इस iv injection को लगाना चाहिए। जैसे कि ये यहाँ पर वेन दिखाई दे रही है तो यहाँ पर इसको लगा देते हैं। इंजेक्शन लगाने के बाद अपन इस वीडियो में सीखेंगे cannula किस प्रकार से लगाया जाता है। तो cannula लगाने के लिए भी सेम क्राइटेरिया है। इसमें भी हमें वेन का चुनाव करना होता है कि हमें वेन किस कौन सी वाली वेन पर इसको लगाना है। तो वेन के मिल जाने के बाद उसे अच्छी तरह साफ करना चाहिए स्प्रिंट के साथ। उसके बाद iv cannula को उसमें लगाना चाहिए और फिर इसे थोड़ा सा बाहर खींचकर पता करना चाहिए कि ब्लड आया है या नहीं। यदि ब्लड आ जाता है तो उसे फिक्स कर देते हैं, यदि ब्लड नहीं आता है तो कैनुले को बाहर निकाल कर दूसरी साइड का चुनाव कर कर फिर उसे लगाते हैं, ठीक है। और यदि ब्लड आ जाता है तो इसे फिक्स कर दिया जाता है और फिर जो भी बोतल लगानी होती है, इंजेक्शन लगाना होता है तो वो आईवी मार्ग द्वारा लगा देते हैं। दोस्तों देखते हैं अब हम cannula को किस प्रकार से चलाया जाता है। जो cannula होता है वो इस प्रकार से यदि रहता है तो इसका मतलब है कि cannula चालू है, यानी जो फ्लूइड है वो वेन में आराम से जाएगा। ऐसे ऐसे होता है तो cannula बंद हो जाता है और ऐसे होता है तो cannula की जो तीनों साइड है या तीनों मुँह है वो चल जाते हैं, ठीक है। और यदि इस प्रकार से इसे घुमा दिया जाता है तो cannula केवल एक साइड से चलता है और एक साइड से cannula बंद हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये cannula एक साइड से दोनों साइड से चल गया है। दोस्तों इस पतली सी सिरिंज का नाम insulin syringe है, जिसका उपयोग औषधि की बहुत ही कम मात्रा को पेशेंट के अंदर पहुंचाना होता है, जिसे आईएम रूट द्वारा डेल्टॉइड मसल्स पर लगाया जाता है।